हेलो स्टूडेंट्स, सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए एक लेटेस्ट न्यूज़ है जो मैं आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं। देखिए आपकी स्क्रीन पर सीबीएसई एग्जाम 2020 परीक्षार्थी ले सकेंगे अनुमति पत्र। इसका मतलब बोर्ड क्या है, कंसेंट लेटर इश्यू कर रहा है। कल से स्कूल करेंगे डाउनलोड। डाउनलोड कौन करेगा इन कंसेंट लेटर्स को? स्कूल। ठीक है, जो आपके बोर्ड के एग्जाम्स बचे हुए हैं उनके लिए कंसेंट लेटर इश्यू कर रहा है सीबीएसई बोर्ड। स्कूल्स उसको डाउनलोड कर पाएंगे। मान लीजिए आप किसी और डिस्ट्रिक्ट में आप एग्जाम देना चाहते हैं, वहाँ पे अपने ही डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको स्कूल से कंसेंट लेटर मिलेगा, स्कूल डाउनलोड करेगा सीबीएसई की वेबसाइट से। उसके बाद नेक्स्ट स्क्रीनशॉट देखिए, स्कूल को परीक्षा केंद्र list of candidates, list of candidates की भी उसमें जानकारी होगी, अनुमति पत्र, कंसेंट लेटर भी होगा और परीक्षा सामग्री, सारी चीज़ भेजी जा रही हैं। इन सभी चीज़ों को स्कूल 19 जून से डाउनलोड कर पाएंगे बेटा। कब से? 19 जून से। इसके बाद संबंधित परीक्षार्थी को सारी जानकारी उपलब्ध करवाई जाएगी और फिर जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपलोड करा, अवेलेबल करवा दी जाएगी 19 जून से। ठीक है, और इसको लेकर बुधवार को बोर्ड ने नोटिफिकेशन इशू किया है। ठीक है, साथ ही सीबीएसई 10वीं और 12वीं के बचे हुए विषयों की परीक्षा 1 से 15 जुलाई तक आयोजित होनी है। जो बचे हुए सब्जेक्ट हैं उनके लिए ये कंसेंट लेटर आपको दिया जाएगा। एक और बड़ी बात मैं आपको इसमें बता रहा हूं, बोर्ड की माने तो छात्रों को उनके परीक्षा केंद्र की जानकारी 19 जून से मिलनी शुरू हो जाएगी। कब से मिलनी शुरू हो जाएगी? 19 जून से। ठीक है, और जिन परीक्षार्थियों ने जिले में केंद्र होने का विकल्प स्कूलों को दिया था, स्कूल जानकारी लेने के बाद स्कूल ने बोर्ड को भेज दिया था पहले ही। ठीक है, बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज जो हैं, जो इसके कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनर एग्जामिनेशन हैं बोर्ड के, संयम भारद्वाज, ठीक है, उन्होंने क्या कहा है कि 19 जून से परीक्षा केंद्र की जानकारी, सारी चीज़ें, अनुमति पत्र, कंसेंट लेटर डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, स्कूल्स और जो परीक्षार्थी हैं वो स्कूल से लेंगे, इसको स्कूल अवेलेबल करवाएंगे कैंडिडेट्स को। ठीक है, आपको स्टूडेंट्स को कौन अवेलेबल करवाएगा? स्कूल्स। ठीक, तो ये अपडेट है सीबीएसई की तरफ से जो मैं आपको देना चाहता था। अब देखिए सीबीएसई जो है एग्जाम कंडक्ट करवाने पे तुला हुआ ही है, तो आप अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू रखिए। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching Creative Economics.